नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 6 नवंबर 2022 के दैनिक क्विज की चर्चा करेंगे, जो कि आपके आगामी संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो आइए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। हाल ही में खबरों में रहा घेम हंड्रेड क्या है? इसमें दिया गया है कि ईरान का पहला तीन चरणों वाला उपग्रह प्रक्षेपण यान है, या ईरान का नवीनतम बैलिस्टिक मिसाइल कार्यक्रम है, या रूस की thermonuclear armed intercontinental ballistic missile है, या उत्तरी कोरिया द्वारा परीक्षण की गई अब तक की सर्वाधिक लंबी दूरी की मिसाइल है। तो दोस्तों, इसमें कथन ए सत्य है, क्योंकि यह ईरान का पहला तीन चरणों वाला यह उपग्रह प्रक्षेपण यान है। तो यहां पर आप देख सकते हैं द हिंदू में आई हुई खबर है कि Iran test Ghaem hundred multi stage rocket that can carry satellite. तो दोस्तों, यह ईरान के द्वारा यह सफल परीक्षण किया गया है, हालांकि अमेरिका ने इसकी आलोचना की है। तो दोस्तों, ईरान का जो रिवॉल्यूशनरी गार्ड है उसने उपग्रह ले जाने वाले रॉकेट का यह परीक्षण किया है। तो दोस्तों, इसे 176 पाउंड यानी 80 किलोग्राम तक के उपग्रहों को पृथ्वी से लगभग 310 मील की कक्षाओं में ले जाने के लिए डिजाइन किया गया है और यह ठोस ईंधन वाले वाहन को सब ऑर्बिटल परीक्षण उड़ान पर लॉन्च किया। तो दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं कि ईरान की इस गतिविधि की वजह से पूरे अंतर्राष्ट्रीय जगत में हलचल पैदा हो गई है। जैसा कि आप देखते ही हैं कि ईरान के हर कृत्यों पर अमेरिका पूरी तरह से नजर रखता है। अमेरिका ने इस घटना के बाद ईरान की आलोचना की है। दोस्तों, यहां पर देख सकते हैं ईरान चारों ओर से घिरा हुआ है। एक तरफ गल्फ ऑफ ओमान है तो एक तरफ पर्शियन गल्फ है, और दोस्तों इन दोनों के बीच में हार्मुज जल संधि है। तो ये देख सकते हैं कि पाकिस्तान की सीमा भी इसको स्पर्श करती है, अफगानिस्तान की भी सीमा, तुर्कमेनिस्तान की, और यह कैस्पियन सागर जो कि विश्व की सबसे बड़ी झील है उसे भी यह स्पर्श करता है। और यहीं पर आप देख सकते हैं कि यह इराक को भी स्पर्श करता है, और इधर यहाँ पर देख सकते हैं कुवैत इसे स्पर्श नहीं करता है। यहाँ पर देख रहे हैं बीच में गैप है। टर्की को यह स्पर्श करता है और इसकी राजधानी तेहरान है। दोस्तों, ईरान में दस्ते कबीर और दस्ते लुत यहाँ पर दो प्रमुख मरुस्थल पाए जाते हैं। अब बढ़ते हैं सुंडा जल डमरू मध्य। तो जल डमरू मध्य को हम स्ट्रेट कहते हैं या जल संधि कहा जाता है, यानी दो सागरों को जोड़ती है और दो स्थलों को अलग करती है, जिसे हम जल संधि कहते हैं। तो यह जावा और सुमात्रा के मध्य स्थित है। इस मानचित्र में अगर हम देखते हैं, यह भी इंडोनेशिया का द्वीप है, इसे सुमात्रा कहेंगे, और यह जावा है, इसी के बीच में यह सुंडा स्ट्रेट है। तो navy chiefs of Quad in Japan ahead of Malabar exercise. दोस्तों, मालाबार बहुपक्षीय अभ्यास से पहले क्वाड देशों की नौसेना जापान में आपस में मिले। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि क्वाड जो कि चार देशों का समूह है, जिसमें United State of America, अपना भारत और ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ जापान है। तो इस तरह से यह क्वाड समूह को लेकर के चीन काफी चिंतित रहता है। जब भी कोई घटना घटित होती है तो चीन सबसे पहले आगे आ जाता है। तो इस अभ्यास को लेकर के चीन काफी सक्रिय है, उसका कोई वेसल जहाज भी इस क्षेत्र से गुजर रहा है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि यह 5 नवंबर को चारों देशों की नौसेनाओं के प्रमुख आपस में मिले और भविष्य के संस्करणों में अंतर संचालन को बढ़ाने और उनके विचारों को आदान प्रदान किया गया। दोस्तों, यह जो अभ्यास होगा मालाबार अभ्यास, यह 26वां संस्करण होगा, 8 से 18 नवंबर के बीच होगा। तो दोस्तों, पहली बार यह अभ्यास उन्नीस सौ बयानबे में भारत और अमेरिका के द्वारा, तो यानी इसकी शुरुआत उन्नीस सौ बयानबे में हुई थी, जिसमें भारत और अमेरिकी नौसेना के बीच हुई थी। दोस्तों, वर्ष 2015 में जापान भी इस समूह में शामिल हुआ। इसके बाद वर्ष 2020 में ऑस्ट्रेलिया भी इस अभ्यास में शामिल हुआ। अब क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी गार्ड में भारत प्रशांत पैसिफिक क्षेत्र में होने वाले मालाबार एक्सरसाइज एक साल जापान में होता है, एक साल भारत में और एक साल प्रशांत महासागर में किसी अमेरिकी नौसैनिक बेस के करीब होता है। तो दोस्तों, इस तरह से चारों देशों ने इन संयुक्त अभ्यासों को हिंद प्रशांत में चीन की बढ़ती नौसैनिक शक्ति के खिलाफ एक मजबूत सुरक्षा कवच के रूप में यह देखा जा रहा है। जापान पहुंचने के बाद शिवालिक और कामोर्तो ने जापान की नौसेना के युद्धपोत जेएस हमाना के साथ 29-30 अक्टूबर को द्विपक्षीय एक्सरसाइज में भी हिस्सा लिया था। तो शिवालिक और कामोर्तो दोनों ही स्वदेशी युद्धपोत हैं भारत के। तो शिवालिक एक मल्टी रोल स्टेल्थ फ्रिगेट है जो एंटी सबमरीन वॉरफेयर में भी हिस्सा ले सकता है। कामोर्तो पूरी तरह से एएसडब्ल्यू यानी एंटी सबमरीन वॉरफेयर जहाज है। तो मालाबार एक्सरसाइज में यह दोनों शिरकत कर रहे हैं और इसके साथ साथ अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के युद्धपोत भी जापान पहुंचने शुरू हो गए हैं। अब बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत उन्नीस सौ बावन में चीता को विलुप्त घोषित कर दिया था। दोस्तों, उन्नीस सौ सैंतालीस में छत्तीसगढ़ के कोरिया में अंतिम जो चीता था वह मारा गया, जिसके बाद से यह उन्नीस सौ बावन में इसे विलुप्त घोषित कर दिया। तो यह तो कथन सही है। दूसरा, एशियाई चीता को आईयूसीएन की रेड लिस्ट में गंभीर रूप से संकटग्रस्त प्राणी के रूप में वर्गीकृत किया गया। दोस्तों, यह कथन असत्य हो जाता है क्योंकि विलुप्त प्राय के रूप में शामिल किया गया है, न कि गंभीर रूप से संकटग्रस्त। तीसरा है, चीता पुनर्बहाली कार्यक्रम के तहत एशियाई चीतों को कूनो राष्ट्रीय उद्यान में लाया गया है। एकदम सत्य है। दोस्तों, अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा 17 सितंबर को अफ्रीका महाद्वीप के देश नामीबिया से 8 चीते लाए गए। तो यहां पर देख सकते हैं कि तीसरा कथन भी सही है। तो इसमें दिया गया है कि दिए गए कथनों में कितने गलत हैं, तो एक गलत है, तो उत्तर क्या होगा, केवल ए होगा।
इस तरह से यह खबर द हिंदू विभिन्न समाचार पत्रों में आई हुई है कि कूनो नेशनल पार्क में आठ में से दो चीतों को अनुकूलन बाड़े में छोड़ा जाएगा। तो इस तरह से आठ चीतों में से अब दो को बाड़े में छोड़ा जाएगा। तो अंतर्राष्ट्रीय मानदंडों के अनुसार जंगली जानवरों को कभी भी दूसरे देश जब स्थानांतरित करना होता है तो किसी भी संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए एक महीने के लिए संगरोध में रखा जाना चाहिए। तो इस तरह से एक महीने जब मान लीजिए जिस देश से आ रहा है वहां पर उसे रखा जाता है और जहां यह पहुंचता है तो वहां पर भी इसे क्वारंटीन होना पड़ता है। तो इस तरह से 17 सितंबर को मैंने बताया ही और यह भी पॉइंट ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। राजा राम मोहन राय, इनका नाम तो सुना ही होगा दोस्तों। तो इनके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इन्होंने इंग्लैंड में अकबर द्वितीय का पक्ष रखा और इसके लिए पेंशन और भत्तों की मांग भी की। यह कथन एकदम सत्य है। उन्होंने मूर्ति पूजा और अंधविश्वास के विरुद्ध एक प्रयास के रूप में 1814 में आत्मीय सभा का गठन किया। और दोस्तों तीसरा कथन है राजा राम मोहन राय और अलेक्जेंडर डफ द्वारा संयुक्त रूप से महिलाओं की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कोलकाता यूनिटेरियन कमेटी की स्थापना की गई। यह कथन असत्य हो जाता है। दोस्तों कोलकाता यूनिटेरियन कमेटी का गठन राजा राम मोहन रॉय, द्वारकानाथ टैगोर और विलियम एडम ने की थी, न कि अलेक्जेंडर डफ ने। तो इस तरह से तीसरा कथन असत्य हो जाता है। तो दिए गए कथनों में से कितने गलत हैं? इसमें भी केवल एक कथन गलत है और वो भी कौन सा, यहां पर देख सकते हैं तीसरा। तो एक और दो सही है। दोस्तों इससे संबंधित पीआईबी में खबर आई हुई है, colourful and energetic dance drama based on the life of Raja Ram Mohan Roy, organise under the theme Nari Samman today at Central Vista. दोस्तों इन्होंने 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना की थी दोस्तों, और इस तरह से यूनिटी कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी की स्थापना की थी। इनके समाचार पत्र थे संवाद कौमुदी और मिरातुल अखबार। इन्हें कई भाषाओं का ज्ञान था। दोस्तों भारत की राजधानी नई दिल्ली में स्थित कर्तव्य पथ एवं इंडिया गेट पर 5 और 6 नवंबर यानी आज आधुनिक भारतीय समाज के जन्मदाता कहे जाने वाले राजा राम मोहन राय के जीवन पर आधारित एक नृत्य रंगमंच का आयोजन किया जा रहा है और इस प्रस्तुति का नाम युग पुरुष राजा राम मोहन रॉय है। और दोस्तों यह कार्यक्रम नारी सम्मान थीम पर आधारित होगा। इस तरह का प्रश्न बन सकता है, तो जिसे राजा राम मोहन राय पुस्तकालय प्रतिष्ठान द्वारा यह संचालित किया जा रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 1833 में ही इनकी मृत्यु हो गई थी। दोस्तों 22 मई 1772 को यह बंगाली हिंदू परिवार में जन्मे थे और इनकी शिक्षा देख सकते हैं कि अरबी फारसी में इन्होंने अध्ययन किया। इन्हें हिंदी अंग्रेजी करीब आठ भाषाओं का इन्हें ज्ञान था। दोस्तों मुगल शासक अकबर शाह द्वितीय ने इन्हें राजा की उपाधि दी थी। अब बढ़ते हैं दोस्तों 2016 में आए हुए प्रश्न की ओर। अक्सर चर्चा में रहने वाले अभिप्रेत राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान शब्द किस संदर्भ में है? यह युद्ध प्रभावित मध्य पूर्व के शरणार्थियों के पुनर्वास हेतु यूरोपीय देशों द्वारा लिया गया संकल्प है, या जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए विश्व के देशों द्वारा तैयार की गई एक कार्य योजना है, या एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की स्थापना में सदस्य देशों द्वारा किया गया पूंजी योगदान है, या सतत विकास लक्ष्यों के संबंध में विश्व के देशों द्वारा बनाई गई कार्य योजना है। तो दोस्तों इसमें उत्तर होगा बी, यह जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए विश्व के देशों द्वारा तैयार की गई एक कार्य योजना है। तो इस तरह से देख सकते हैं कि आईएनसीडी पक्षों द्वारा की गई वर्ष 2020 के पश्चात की जलवायु कार्य प्रतिबद्धताएं हैं, यह पेरिस समझौते का आधार बनाते हैं। तो दोस्तों यूएनएफसीसीसी जलवायु परिवर्तन से निपटता है और यह व्यक्तिगत देश निर्णय करेंगे कि वे कितना योगदान करेंगे। तो दोस्तों कोप 21 का जो आयोजन किया गया था वह 30 नवंबर से 12 दिसंबर 2015 के बीच आयोजित किया गया था। तो दोस्तों इस तरह से वांछित राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान कार्य योजना है जिसकी रूपरेखा सदस्य देशों द्वारा जलवायु परिवर्तन का मुकाबला करने की दृष्टि से तैयार की गई है। तो इस तरह से यह इसका उत्तर बी होगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों आज के Fact of the Day में अर्थ गंगा। तो दोस्तों national mission for clean Ganga यानी NMCG organised Ganga Utsav the river festival 2022 on 4 November at New Delhi in two sessions. तो यहां पर आप देख सकते हैं कि राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन ने गंगा उत्सव नदी महोत्सव का आयोजन किया है और इसका मुख्य उद्देश्य है कि भारत की सभी नदियों को मानना है। तो एनएमसीजी यानी राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन ने 2017 से हर साल 4 नवंबर को गंगा उत्सव मनाता है। तो वर्ष 2008 में इसी दिन गंगा नदी को भारत की राष्ट्रीय नदी भी घोषित किया गया था। दोस्तों गंगा उत्सव 2022 के आजादी का अमृत महोत्सव को यह समर्पित है। इसके आधार पर 75 कार्यक्रम इसमें आयोजित किए जाएंगे। और दोस्तों अर्थ गंगा के तहत घाट में हाट, घाट पर योग, गंगा आरती आदि गतिविधियां भी आयोजित की जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ पर अर्थ गंगा, तो ये अर्थ गंगा है क्या? तो पीएम मोदी ने 2019 में कानपुर में पहली राष्ट्रीय गंगा परिषद की बैठक के दौरान इस अवधारणा को पेश किया था और उन्होंने गंगा को स्वच्छ बनाने के लिए केंद्र सरकार की प्रमुख परियोजना नमामि गंगे से अर्थ गंगा के मॉडल में बदलाव का आग्रह भी किया था। दोस्तों यह अवधारणा पूर्व में गंगा नदी से संबंधित आर्थिक गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित करके गंगा और उसके आसपास के क्षेत्रों में सतत विकास पर यह केंद्रित है। दोस्तों देश के लोगों को अर्थशास्त्र की मदद से नदियों से जोड़ना अर्थ गंगा मॉडल का मुख्य उद्देश्य है। तो इस तरह से देख सकते हैं कि सकल घरेलू उत्पाद का कम से कम तीन फीसदी योगदान करने का प्रयास किया जा रहा है गंगा बेसिन की मदद से। साथ ही अर्थ गंगा परियोजना संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों के प्रति भारत की प्रतिबद्धताओं को दोहराता भी है। दोस्तों, अर्थगंगा परियोजना के तहत प्रमुख छह कार्य क्षेत्र हैं, जिसमें पहला है जीरो बजट प्राकृतिक खेती, यानी जीरो बजट प्राकृतिक खेती के तहत नदी के किनारे, यानी मान लीजिए ये नदी बह रही है, नदी के दोनों ओर यानी इस तरफ भी इस तरफ भी 10 किलोमीटर रेंज पर रासायनिक मुक्त खेती और गोवर्धन योजना के माध्यम से खाद के रूप में गोबर की खाद को बढ़ावा दिया जाएगा। दूसरा है कीचड़ और अपशिष्ट जल का पुनः मुद्रीकरण, यानी इसके तहत सरकार कीचड़ और अपशिष्ट जल का पुनः उपयोग करना लक्षित किया है, जिसे सिंचाई और उद्योगों के लिए उपचारित किया गया है। राजस्व सृजन के लिए नदी से उपचारित जल की आपूर्ति शहरी स्थानीय निकायों में भी की जाएगी। इसी तरह से आजीविका सृजन के अवसर, तो अर्थ गंगा के तहत हाट बना करके आजीविका सृजन के अवसर भी सृजित किए जाएंगे, जहां लोग स्थानीय उत्पाद, औषधि पौधे और आयुर्वेद बेच सकेंगे। दोस्तों, इसी तरह से चौथा, सार्वजनिक भागीदारी को बढ़ाना है, तो इसके तहत अर्थगंगा योजना की मदद से लोगों की आर्थिक भागीदारी को बढ़ाना है, जिससे इस योजना को सफल बनाया जा सके। इस तरह से पांचवा कार्यक्षेत्र सांस्कृतिक विरासत और पर्यटन को बढ़ावा देना है, तो अर्थगंगा की मदद से गंगा बेसिन क्षेत्रों में फैली सांस्कृतिक धरोहर और इस क्षेत्र में आने वाले पर्यटन स्थलों को बढ़ावा देना है, जिससे रोजगार के साथ साथ आर्थिक भागीदारी को भी बढ़ाया जा सके। और दोस्तों, छठवां है जल प्रबंधन को बढ़ावा देना, तो अर्थ गंगा मॉडल के मदद से बेहतर जल प्रबंधन के लिए स्थानीय प्रशासन को सशक्त बनाकर संस्थागत भवन निर्माण को बढ़ावा देना भी शामिल है। तो इस तरह से ये छह कार्य क्षेत्र इसमें शामिल हैं। दोस्तों, आज के लिए आप लोगों के लिए पहला प्रश्न है राजा राम मोहन राय की मृत्यु कहाँ हुई थी, और दूसरा प्रश्न है हार्मुज स्ट्रेट, जिसे जल संधि कहते हैं, यह किन दो सागरों को जोड़ती है तथा किन दो स्थलों को अलग करती है। तो इस तरह से आज का अंक यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा, और यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।